हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम आपके साथ आपके मनपसंद कार्यक्रम को लेकर के डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे। और ये जो आपका मनपसंद कार्यक्रम है, इसका नाम है मंथली लव राशिफल, जो कि सितंबर 2023 का है और पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित ये नहीं है। और तीसरी बात ये कि जो हमारे मीन लगन राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका पाइसेस असेंडेंट बनता है, उन्हीं जातकों के विषय में, उन्हीं हमारे जो मित्र हैं उनके विषय में हम चर्चा करेंगे कि उनकी लव लाइफ सितंबर 2023 में कैसी रहने वाली है या लव लाइफ से रिलेटेड किस-किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावनाएं अधिक बनती हैं, इस विषय पे बात करेंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, मेनली जब भी हम बात करते हैं लव राशिफल को लेकर के, तो फाइव पॉइंट्स पर डिस्कशन हमारी रहती है आपके साथ, जिसमें कि पहला पॉइंट है सिंगल जातकों के विषय में, जिनका कोई मित्र नहीं है, तो क्या इस बात की संभावना है कि आपको आपका कोई मित्र मिल जाए। लेकिन दूसरा पॉइंट जो रहेगा वो रहेगा कि आप पहले से आप कहते हैं ये बात कि हमारा कहीं रिलेशन चल रहा है या हमारा अफेयर चल रहा है, तो उनके विषय में भी जानकारी देंगे कि आपका सितंबर 2023 कैसा रहने वाला है इस दिशा में, कितना सक्सेस होंगे आप, कितना प्रोग्रेस होगी आपके इस रिलेशन में, या कितना इसको एंजॉय करेंगे, या कहीं ठीक इसके विपरीत कुछ उलट चीज़ें तो नहीं हो जाएंगी आपकी लाइफ में जो आपको डिस्टर्ब कर करें। तो ऐसा जो भी कुछ पॉसिबिलिटी रहेगी जिस चीज़ की भी, उसके विषय में बात करेंगे। पॉइंट नंबर थ्री लेंगे कि भाई आप मीन लगन राशि के हमारे मित्र जो शादीशुदा हैं, विवाहित हैं, उनका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है। और इसके बाद जो हम बात करेंगे अपने मीन लगन राशि के मित्रों से कि भाई आप शादीशुदा हैं लेकिन आपका कहीं अफेयर भी, आपका कहना है कि मेरा अफेयर चल रहा है, उसके विषय में हम बताएं आपको कि सितंबर 2023 में कैसा रिजल्ट रहने वाला है आपके लिए, जिनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स है वो बात होगी। और अंत में बात करेंगे कि भाई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आप अगर आ गए हैं तो आगे अब क्या स्थिति और कैसी स्थिति रहेगी, तो इसके विषय में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आरंभ करते हैं हमारे जो मीन लगन राशि के सिंगल मित्र हैं, सिंगल जातक हैं, उनके विषय में। तो जानेंगे कि आप सिंगल जातक जो हैं सितंबर 2023 में आपके लिए ग्रह किस प्रकार का सपोर्ट आपको दे रहे हैं। साथियों, बताना चाहते हैं आपके लिए कि आप हमारे मीन लगन राशि के जो सिंगल जातक मित्र हैं, आप इस पूरे महीने september 2023 में ये एक अच्छा साइन है ग्रहों की ओर से जो हम आपसे बताने जा रहे हैं कि पूरे महीने अब आप चाहे अभी तक आपकी मानसिक स्थिति कैसी भी रही, चाहे आपने इस दिशा में कुछ विचार किया नहीं किया गंभीरतापूर्वक, वो अलग बात हो गया, अलग विषय। बात तो क्योंकि सितंबर की चल रही है और सितंबर की एक तारीख से मैं बताना चाहता हूं और महीने के अंत तक की बात कर रहा हूं कि आप सिंगल जातकों के दिल और दिमाग में एक तरीके से ये बैठा हुआ है या आप ये चाहेंगे और पुरजोर कोशिश आपकी रहेगी कि आपका जो मित्र है आप उसके साथ जुड़ना चाहेंगे, उसके साथ घूमना फिरना, बातचीत करना, पूरी तरीके से आप उसको टाइम देना चाहेंगे। आप तो पूरी तरीके से उसके लिए हर तरीके से, कैसे चाहे आप कितने ही बिजी हों, कितना ही आपका शेड्यूल कितना ही टाइट क्यों ना हो, जो भी कुछ हो, कैसे भी क्यों ना हो, आप उनके लिए सब, अगर आपको ये पता लगता है कि भाई उनको आप का इतना बजे टाइम चाहिए तो आप उतने बजे टाइम कैसे भी करेंगे, कुछ भी करेंगे, निकाल के वहाँ तक पहुँचेंगे और उनसे मिलेंगे, संपर्क करेंगे, क्योंकि आप पूरे महीने उन, उनके ऊपर दिल और जान से फिदा रहेंगे। अब बात यह है कि भाई आपकी विषय में तो हमने बता दिया, अब जो आपका मित्र है जिसके साथ आपकी मित्रता है उसका भी आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि बीच-बीच में थोड़ा आपके मित्र के व्यवहार में कुछ 19-21 आपको देखने को मिले, लेकिन ओवरऑल, ओवरऑल उधर से भी आपको पूरा अच्छा सपोर्ट मिलेगा। यानी कि कहने का भाव ये है कि आप अपने उस मित्र के एटीट्यूड से, व्यवहार से और जो बातें आपके और उनके बीच में होंगी, काफ़ी हद तक आप उनसे संतुष्ट रहेंगे, सेटिस्फाई रहेंगे, ये है। लेकिन एक बात यहाँ पर मैं बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ कि देखिए, ये सारी बातें सुन करके अगर कहीं आप ऐसा फैसला लेने जा रहे हैं तो उससे मैं सावधान करूंगा। किस प्रकार का फैसला? कि भाई जब गुरुजी ने इतना कुछ बोला है तो प्रपोज भी कर देते हैं, क्या जाता है, बहुत अच्छा है, सब कुछ ठीक चल रहा है, सारा कुछ पॉजिटिव वे में है, तो इसका लाभ लेते हैं, इसका एडवांटेज लेते हैं, प्रपोज कर देते हैं। अब देखिए, अब प्रपोज के ऊपर ही बताना चाहेंगे कि अगर आप उस मित्र को प्रपोज करते हैं तो ये प्रपोजल आसानी से एक्सेप्ट नहीं होगा। इसमें परेशानियां बहुत हैं, आपके मित्र की तरफ से भी हैं और आपके घर की तरफ से भी रहेंगी, दोनों ओर से।
आप अकेले आगे बढ़ने के लिए पूरी तरीके से ठीक है, तैयार हैं, मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, लेकिन घर के लोगों का भी तो कंसेंट चाहिए होता है ना। अगर कोई काम अच्छा करना हो और समाज की नज़रों में भी उसको मान्यता मिले तो घर का भी जो बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, वो भी उसको एक्सेप्ट करें तो अच्छा रहता है। तो यहाँ पर कुछ आपके घर की तरफ से भी समस्याएं मुझे दिख रही हैं आपके मामले में, तो इसलिए अभी प्रपोजल करने का टाइम, प्रपोज करने का समय नहीं है। अभी थोड़ा सा इस विषय पे आपको थोड़ा शांत रहना पड़ेगा। और अगर आप ये चाहते हैं, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मुझे कोई जल्दबाजी नहीं है, प्रपोज कर देते हैं, मेरा मित्र जब इसको ठीक समझेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, महीना लगे उसको टाइम, दो महीने लगे, तो फिर फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आप कर सकती हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं। हम तो इस वजह से मना कर रहे हैं कि it will take more time, आसानी से ये एक्सेप्ट नहीं होगा आपका प्रपोजल। तो इसलिए हमने आपसे ये बात कही थी, क्योंकि ग्रहों की उस दिशा में आपको सपोर्ट नहीं है साथियों। आगे बात करते हैं कि अगर आपका कहीं अफेयर चल रहा है या कहीं आप रिलेशनशिप में हैं, तो ये भी होता है कि जब काफ़ी समय हो जाता है रिलेशनशिप में चलते हुए या अफेयर, तो ये भी डिसाइड करते हैं दोनों लोग कि भाई अब ठीक है, अब हम एक दूसरे को अच्छी तरह बेहतर तरीके से समझ चुके हैं, जान चुके हैं और कोई बात रहती नहीं है, किसी तरीके की कोई समस्या नहीं है हमारे बीच में, तो क्यों ना हम मैरिज कर लें एक दूसरे के साथ। तो क्या मैरिज का योग है? मैरिज तो तभी होगी जब योग होगा, ग्रहों की इजाज़त होगी। तो आपसे बताना चाहेंगे कि मैरिज का योग अभी जो है वो पूरे तरीके से नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि बीच-बीच में एक एक दो दो दिन के लिए पूरे महीने में कुछ घंटों के लिए या एक दिन के लिए या दो दिन के लिए बनेगा, तो जब तक लंबा समय, लंबे टाइम तक योग ना बने तब तक उसका रिजल्ट नहीं मिलते हैं। ये है। तो यहाँ पर आपको यही बताना चाहते हैं कि इसमें कुछ थोड़ी बहुत अड़चनें तो रहेंगी आपके इसमें, जो आपका रिलेशनशिप चल रही है या जो आपका अफेयर चल रहा है। शादी का योग तो नहीं है, हमने कहा, यही बताया है आपको यहाँ पर। लेकिन हाँ, ये भी है कि शादी से कम भी नहीं है और थोड़ी बहुत अड़चनें रहेंगी आपकी और उनकी जो संबंध है माह के आरंभ से माह के मध्य के बीच में। हो सकता है कोई थर्ड पर्सन या कुछ और लोग आपकी इस रिलेशनशिप में आपको एक तरीके से चाहें कि उनको ये पसंद ना आती हो, ये रिलेशनशिप आपकी अच्छी ना लगती हो, या वो आपसे जेलस फील करते हो, तो उनकी कोशिशें कहीं ना कहीं रहेंगी कि ये इसमें कुछ ना कुछ विघ्न पैदा किया जाए आप दोनों के बीच में और कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की जाए, उससे आपको सावधान रहना है। लेकिन माह के मध्य के उपरांत ये चीज़ें समाप्त होंगी और आपकी और आपके मित्र के बीच में बहुत अच्छी बॉन्डिंग होगी और इतनी अच्छी बॉन्डिंग होगी कि आप कहीं दूर जाने का भी प्लान कर सकते हैं। लेकिन उसमें आपका धन अच्छा खासा खर्च होगा, जितनी इनकम होगी उससे भी ज़्यादा आप खर्चा कर बैठेंगे एक्साइटमेंट में। इसका ध्यान रखिए कि बजट ना बिगड़ जाए।
आगे बात करते हैं वैवाहिक जीवन की कि वैवाहिक सुख कितना है विवाहित व्यक्तियों का, जो मीन लगन राशि के मित्र हैं हमारे। प्रिय साथियों, बता दें कि विवाहित जीवन जो है आपका वो डिस्टर्बिंग लगता है, उसमें तनाव ज़्यादा है और ये तनाव महामध्य से और अधिक होने की संभावना बन रही है। और इसके पीछे जो सबसे मुख्य कारण है वो है आपके अपने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स। जी हाँ, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स होने के कारण भी इस बात की संभावना है कि आपकी जो फैमिली मतलब जो मैरिड लाइफ है वो डिस्टर्ब। अब आपको ये डिसाइड करना है कि वैसे तो देखिए क्या है कि जब कुछ ऐसे भी लोग होते हैं कि जो ये डिसाइड कर लेते हैं कि हमने तो सेकंड मैरिज करना ही करना है, फर्स्ट को वो ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, इग्नोर करते हैं। लेकिन अगर आप अपनी फर्स्ट मैरिज को भी संभाल के रखना चाहते हैं, जो कि रखना चाहिए भी, तो उसके लिए हम आपको अंत में कुछ उपाय बताएंगे, वो आप ज़रूर करें तो उससे आपका जो मैरिड लाइफ है काफ़ी हद तक सही दिशा में जा पाएगी। और एक्स्ट्रा मैरिटल के लिए तो हमने कहा ही है आपको कि एक्स्ट्रा मैरिटल के लेकर के घर में भी कुछ वाद विवाद पैदा हो सकते हैं और कुछ तनाव ज़्यादा रहने वाला है ये सितंबर के महीने में, जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में भी हैं। किस न, कुछ ना कुछ किसी ना किसी बात को लेकर के ये टेंशन रहनी है आपके लिए भी, दोनों तरफ से, फैमिली लाइफ मतलब मैरिड लाइफ में भी, एक्स्ट्रा मैरिटल लाइफ में भी। इसके लिए उपाय आपको देने वाले हैं, वो उपाय आप अंत तक वीडियो ज़रूर देखें और वो उपाय आप करें। बहुत आसान उपाय बताएंगे आपको, वो उपाय करने से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। और यहाँ पर आपको बताना चाहें चाहेंगे कि देखिए आपका जो लाइफ पार्टनर है उसको स्वास्थ्य से, हेल्थ से रिलेटेड भी समस्याएं बनेंगी, इसकी भी संभावना बहुत ज़्यादा है, तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा। वाकई अगर आप हकीकत में, रियलिटी में अपनी मैरिड लाइफ को संभालना चाहते हैं तो अपने जीवन साथी के हेल्थ के इश्यूज़ को भी थोड़ा सा उनकी भी केयर करें, उनको लेकर के, और जो उपाय बताएंगे वो भी करें, तो आपकी मैरिड लाइफ भी काफ़ी हद तक सेट होगी, ठीक होगी। और जहाँ तक एक्स्ट्रा मैरिटल का सवाल है, वहाँ तो कुछ हमें डिस्टर्बेंस नज़र आ रहा है, कुछ तनाव, कुछ टेंशन, परेशानी, कुछ उलझने, कुछ ऐसी स्थिति बनती नज़र आती है। और अंत में बात करते हैं आपसे कि जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चले गए हमारे मित्र, उनकी स्थिति कैसी रहेगी। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहते हैं कि आप जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, आप तो काफ़ी देखिए इस बात को लेकर के बहुत एक्साइटेड हैं कि जितना जल्द से जल्द हो सके आप उस मित्र के साथ पहले जैसे रिलेशनशिप को कायम कर लें, वैसे ही मित्रता कायम करें, वैसे ही मिलना जुलना हो। आप तो इस बात के लिए बहुत ज़्यादा रोमांटिक भी रहेंगे और पूरे मूड में भी रहेंगे, एक्साइटेड भी रहेंगे। लेकिन देखिए सवाल वही है कि ताली दो हाथ से बजती है, एक हाथ से नहीं बजती। देखिए एक हद तक जो आपका वो मित्र है जिसके साथ आपका ब्रेकअप हुआ है या आप जिसके वजह से नो कांटेक्ट में गए हैं, यहाँ पर एक चीज़ मुझे अच्छी लगती है कि आपको लेकर के कोई बहुत ज़्यादा वो निगेटिव उनके विचार नहीं है। ये एक यहाँ पर मुझे कुछ अच्छा लग रहा है। हाँ, बीच बीच में कुछ चीज़ें हैं जिनको लेकर के शिकायतें हैं, कुछ चीज़ें हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट ही आपसे बिल्कुल एकदम दूर रहना चाहते हैं या आपसे आपको पसंद ही अब नहीं करते हैं, ऐसी भी स्थिति नहीं लगती है ग्रहों के आधार पर। कुछ चीज़ों को लेकर के आपसे शिकायतें हैं, वो आप शिकायतें एक एक करके उनकी सुनें आराम से, और खाली अपनी अपनी बात ना रखें, उनकी भी बात सुनें, क्या कहना चाहते हैं, उनसे मिलने का समय लेकर के उनसे मिलें, क्या शिकायतें हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, और उनको दूर करने की कोशिश करें। काफ़ी हद तक इस बात की उम्मीद है कि हालांकि इसमें थोड़ा समय लगने की संभावना लग रही है ज़्यादा, लेकिन धीरे धीरे अगर आप इस जैसा हम बता रहे हैं उसके आधार पर, उसके अनुसार अगर आप आगे बढ़ते हैं और उनकी समस्याओं को अपनी समस्याएं समझ करके उन पर गंभीरतापूर्वक विचार करके उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो निश्चित रूप से आप आगे बढ़ पाएंगे। अब आपको हम उपाय देना चाहेंगे कि जो उपाय करने से आपको उसका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। एक तो देखिए, भगवान शंकर जी की पूजा जरूर करें और उन शिवलिंग पर जल जरूर चढ़ाएं। और सोमवार के दिन अगर हो सके तो कन्याओं को, कुछ कन्याओं को, पांच या छह कन्याओं को सफ़ेद रुमाल दे दें सोमवार के दिन। इस महीने की उपाय बता रहे हैं। दूसरा, सूर्यदेव को जल दे दें सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर। और तीसरा उपाय आपने क्या करना है, तीसरा उपाय आपने ये करना है कि अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपकी मैरिड लाइफ भी सेट हो, सही हो और बाकी चीज़ें भी आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक चलें, तो उसके लिए आपने करना ये है कि हनुमान जी के मंदिर में आपको जाना है लाल वस्त्र पहन के मंगलवार के दिन। वस्त्र लाल हो और जब घर से निकलें तो भगवान राम का नाम लेते हुए ही मंदिर तक जाएं हनुमान जी के, और वहीं बैठ करके फिर आप सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं। सुंदरकांड का जरूरी नहीं है कि सारा ही करें, थोड़ा बहुत कर लीजिए, या फिर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर लें, या सुंदरकांड सुंदरकांड कर लें तो और भी अच्छा है। चाहे कुछ ही चौपाई करें, उसके बाद हनुमान चालीसा और हनुमान जी की आरती और भगवान रामचंद्र जी की आरती ये कर लें, और वहाँ पर सरसों के तेल का दीपक जला दें हनुमान जी के आगे और बूंदी का प्रसाद चढ़ा दें। ये काम आपको करना है तो काफ़ी हद तक चीज़ें आपकी नियंत्रण में आएंगी, मुट्ठी में आएंगी। तो प्रिय साथियों, ये था आप मीन लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली लव राशिफल सितंबर 2023 का। आपको पसंद आया तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो मीन लगन राशि के जो आपके मित्र हैं वो भी आप इस जानकारी का लाभ उठा सकें। और यदि आप ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोज़ हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनेंगे वे नोटिफिकेशंस के साथ सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो फिर उसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए।
इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ पर विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी मीन लगन राशि के जो हमारे मित्रगण हैं उनसे इजाज़त चाहेंगे। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।